तो पिछले एपिसोड में तुम लोगों ने देखा कि मैंने पकड़े थे दो या तीन बॉस पोकेमॉन्स और मेरी उतने में ही हालत खराब हो गई थी क्योंकि उन्हें मारना बॉ और एरो से बहुत ज़्यादा हार्ड हो रहा था। इसीलिए मैंने खुद के लिए बनाई एक बड़ी गन जो कि लिटरली बहुत ज़्यादा पावरफुल है। और हाँ, आगे कुछ बोलने से पहले मैं जल्दी से सो जाता हूँ क्योंकि रात हो चुकी है, तो हमें सुबह में जाना है बॉस पोकेमॉन्स को पकड़ने के लिए। चलो तो यहाँ पे सुबह हो चुकी है और ये रही हमारी गन। मैं तुम्हें इसकी टेस्टिंग करके बता दूँ, बस मेरे को एक pokemon मिल जाने दो तगड़ा वाला, हाँ? ये वाला। तो इसमें है बीस एमओ और ये है मेमोरिस्ट, जिसको पकड़ने में मेरी लिटरली हालत खराब हो गई थी। गलत फंस गया भाई तू, गलत फंस गया, बहुत गलत फंसा यहाँ पे आके। ओके शायद मैं गलत फंस गया है ना। और ये एक्चुअली में एक बॉस वाला मेमोरिस्ट है, मतलब जो ऐसे सिंपल मेमोरिस्ट होते हैं वो नहीं है। तो चलो फिर इसकी एचपी है चार हज़ार दो सौ। भाई इसने सच में सिर्फ एक रीलोड में यानी कि 40 एमओ में बॉस मेमोरिस्ट को मार दिया। इससे बड़ी बात क्या ही हो सकती है। और कहाँ मुझे मेरे पहले मेमोरिस्ट को मारने के लिए अपने सारे पोकेमॉन्स लगाने पड़े थे, यहाँ तक कि मेरे सारे बेस के पोकेमॉन्स की हालत ख़राब हो गई थी। और यहाँ पे एक अच्छी बात है कि हमारे पास एमओ की कमी नहीं है, हमारे पास छः सौ छः एमओ है, यानी कि हम लोग छः सौ छः पोकेमॉन्स मार सकते हैं। नहीं, ये थोड़ा हद से ज़्यादा बोल दिया मैंने। और मेरे पास एक बहुत अच्छी चीज़ है जिसका नाम है रिंग ऑफ मर्सी। अगर हम इसे लगा लेंगे तो हमारा जो टारगेट है, यानी कि हम जिस pokemon पर अटैक करेंगे वो कभी एक एचपी से नीचे जाएगा ही नहीं। यानी कि पहले होता था ना कि हम लोग पोकेमॉन्स को मारते हैं और वो गलती से मर जाते हैं, तो अब वो होगा ही नहीं, वो एक एचपी के नीचे उसकी हेल्थ जाएगी ही नहीं। मैं तुम्हें दिखा देता हूँ, जैसे कि ये कैटिवा है, ठीक है, इसे हम लोग एक बुलेट में मार सकते हैं, बट अगर अभी हम लोग उस पर फायर करेंगे तो देखो उसकी एक एचपी बची हुई है। ये अलग बात है इसने मार दिया इसीलिए वो मर गया। और यहाँ पे हमारा हो चुका है 50 लेवल, यानी कि इस गेम का मैक्सिमम लेवल 50 ही है। तो हमने अपना लेवल मैक्स कर लिया है, यानी कि हम लोग अब किसी भी pokemon को, यानी कि किसी भी pokemon को जाके चैलेंज कर सकते हैं। वो मैटर नहीं करता है मैं जीतूँ या हारूँ, बट चैलेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो मैंने ऑलमोस्ट सारे पोकेमॉन्स को हरा दिया है। यहाँ पे कुछ इक्का दुक्का बचे हैं जो कि जिनका लेवल 40 से ऊपर है। और ये दोनों हैं इस गेम के सबसे ज़्यादा पावरफुल पोकेमॉन्स, यानी कि इन दोनों का लेवल 50-50 है। तो इन दोनों से लड़ने के लिए हमें थोड़े से ज़्यादा पावरफुल पोकेमॉन्स चाहिए, जो कि मेरे पास अभी नहीं है, क्योंकि ये सब जो पोकेमॉन्स है ये सब अच्छे हैं, उतने बुरे नहीं है, बट मेरे को नहीं लगता कि ये लोग टिकेंगे वो लोग के सामने। तो हम लोग आज इन दोनों पोकेमॉन्स को हराने के लिए अच्छे अच्छे पोकेमॉन्स यानी कि पावरफुल पोकेमॉन्स को जमा करने वाले हैं। तो ये है हमारा आज का पहला टारगेट जिसका नाम है ब्लेजामट, और ये एक फायर टाइप pokemon है, तो इसको हराने के लिए हमें of course water type Pokemon चाहिए। और एक अच्छी बात है कि मेरे पास कोई भी ताकतवर वाटर टाइप pokemon नहीं है, तो इसे हराने के लिए हमें चाहिए एक पावरफुल वाटर टाइप pokemon जो कि है ये, इसका नाम है जॉर्मनटाइड, ऐसा ही कुछ है ना। और उसके बाद हमें ज़रूरत पड़ेगी इस वाले pokemon की जिसका नाम है एनेबस, और ये 47 लेवल का है, तो ये बहुत ज़्यादा पावरफुल होने वाला है। और हाँ, एक्चुअली मेरे पास एनेबस है अपने बेस पे। ओए रुक, इधर इधर इधर, इसको मैंने एक्चुअली अंडे से निकाला था। भाई तू इतना जल्दी क्यों भाग रहा है, इधर आना, मेरे को तेरे को दिखाना है। हाँ चलो, अरे वाह, अरे यार इसको मैंने एक्चुअली अंडे से निकाला था, इसलिए इसकी लेवल बहुत ज़्यादा कम है, तो हम लोग इसको तो यूज़ नहीं कर सकते फाइट के बीच में, इसलिए हम लोग सीधे 47 वाला एनिमल्स को पकड़ने वाले हैं।
तो सबसे पहले हम लोग चलते हैं अपने सेकंड बेस पे, जो कि है इस एनबस के एकदम बगल में। और ये बेस मैंने इसलिए बनाया है क्योंकि ये लोग मेरे को थोड़ा कोल वोल जमा करके दे सके। और यहाँ पे है ये रेंच जहाँ पे अंडे की ब्रीडिंग होती है और यहाँ पे बनते हैं एनबस। भाई लोगों ने दो दो अंडे निकाल कर रखे हैं। अरे मैं इसको उठाऊँ कैसे? आजा आजा आजा। अच्छा इन्वेंट्री फुल हो गया मेरे को, मैं कुछ निकाल, अच्छा लकड़ी निकाल देते, चलो चलो। तो हमारे पास अब दो दो अंडे हो चुके हैं एनबस के, यानी कि हमारे बेस पे टोटल अब चार एनबस हो जाएंगे। बट मेन बात वही है कि ये सब लो लेवल के हैं, तो हमें हाई लेवल वाला एनबस पकड़ना है। तो ये रहे हमारे दोनों एनबस और मैं इन दोनों को पहले काम पे लगा देता हूँ। ओके, तो सबसे पहले हम लोग चलते हैं जॉर्मन टाइट के पास, क्योंकि मेरे पास एक भी वाटर टाइप pokemon नहीं है जो बहुत ज़्यादा पावरफुल हो, तो बुरा लगता है भाई इतने सारे पोकेमॉन्स रख के भी वाटर टाइप में है ही नहीं। चलो तो हम लोग आ चुके हैं अपने लोकेशन पर और ये जॉर्मन टाइट मेरे से थोड़ा ही दूर है। चलो फिर आ, ये अटैक करेगा क्या मेरे पर? अच्छा देख रहा है इधर गन है मेरे पास, बट नहीं लड़ना है इनको। भाई ये वैसे ख़तरनाक तो दिखता है, देख रहे हो इसकी बॉडी अंदर तक गई हुई है। अगर मैं इस पर फायर करूँ तो ये भागा भागा मेरे पास आएगा। तो हम लोग कौन सा pokemon यूज़ करें इसके खिलाफ? फायर टाइप तो नहीं करूँगा, नहीं तो पानी से तो आग बुझी जाती है। चलो ग्रास टाइप। ओके पहले मैं ये लगा लेता हूँ। कहाँ गया ये रिंग ऑफ मर्सी, ताकि ये मर ना जाए। ओए भाई कितना लंबा है वो, देखो पूरा बाहर निकल गया। पंद्रह का डैमेज दे रहा है ये गन। इधर आ इधर आ, दम है तो इधर आ। अरे तू क्यों जा रहा है उधर, उसको आने देना। अच्छा मेरे को लगता है वो इधर आने वाला ही नहीं है, ठीक है अपन लोग को जाना ही पड़ेगा। चलो तो भाई इसको तो मैं अकेले मार दूंगा। ओए नहीं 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 नहीं, बस भाई तुम्हारा गेम ओवर, मेरे को हिलने की भी जरूरत नहीं है। अरे एक परसेंट का चांस है हाइपर स्पीड से। भाई पकड़ा जाना, मैं अपना सबसे रेयर पोकेबॉल यूज़ कर रहा हूँ तेरे पे। ब्रो प्लीज़ भाई ऐसा मत करो, मैं बुरा मान जाऊंगा। ओके मैं समझ गया, इन्हें मारना आसान है बट पकड़ना नहीं। अब मेरे सारे के सारे रेड स्फीयर जो है वो ख़त्म हो गए। प्लीज़ पकड़ा जाइए, प्लीज़ पकड़ा जाइए, ये आखिरी है। मैंने लिटरली अपने छः सबसे पावरफुल पोकेबॉल्स फेंक दिए इस पर और तब जाके ये पकड़ाया है। भाई अब मैं बाकी पोकेबॉल्स को कैसे पकड़ूंगा? ये येलो वाला मेरे को नहीं लगता कि उतना पावरफुल है। चलो तो चलते हैं घर और देखते हैं कि सच में ये पावरफुल है कि नहीं, क्योंकि भाई <laughs> मेरे सारे पोकेबॉल्स यूज हो गए इसको पकड़ने के चक्कर में। भाई देख रहे हो ये कितना ज़्यादा बड़ा है, इसको मेरे को देखने के लिए अपने घर के छत पे चढ़ना पड़ा है। अब सबसे अच्छी बात क्या है कि मेरे पास पोकेबॉल्स नहीं है। एक काम करता हूँ, पहले चुपचाप मैं कुछ पोकेबॉल्स बना ही लेता हूँ। किस पे बनता है? इस पे बनता है क्या? इस पे, इस पे बनता है। चलो ओके, अपन लोग सिर्फ एक ही अल्ट्रा स्फीयर बना सकते हैं अभी। भाई ये गलत बात है। ओके मेरे पास एक अब अल्ट्रा स्फीयर हो चुका है। वैसे ये मेरा पहला अल्ट्रा स्फीयर है, मतलब इस गेम में सबसे पावरफुल है एक लेजेंडरी स्फीयर, उससे एक नीचे है ये अल्ट्रा स्फीयर, और ये मैं पहली बार यूज़ करने जा रहा हूँ, यानी कि आज तक मेरे को कभी इससे पहले ये मिला ही नहीं था और मैंने अभी खुद बनाया है इसे। चलते हैं अब एनाबस को पकड़ने के लिए। एनाबस भाई आ जाओ, 47 का एनाबस अगर मैंने पकड़ लिया मज़ा आ जाएगा। ऑफकोर्स पकड़ लेंगे अपन लोग इसको। पावरफुल तो है, मतलब इसके लिए इतनी बड़ी मूर्ति भी बनी हुई है। कोई बात नहीं, हम लोग के सामने ये नहीं टिकने वाला है। कहाँ गया? अच्छा यहीं पर सो रहा है। चलो हेलो ब्रो।
व्हाट्सअप, क्या बात है, बड़े बड़े हाथ। ये pokemon कम आदमी ज़्यादा है, ठीक है। अपन लोग एक काम करते हैं, पहले इसको ले लेते हैं। चलो हेलो ब्रो, उठ जा। अरे रीलोड क्यों नहीं हो रही मेरी गन? ओए फट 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 फट, अभी मैं पिट जाता। कुछ भी कर ले, ठीक है, तो बचेगा तो नहीं, क्योंकि अब मैं बहुत ज़्यादा पावरफुल हो चुका हूँ। आजा भाई। चलो तीन परसेंट का चांस है, अल्ट्रा स्फीयर हमने यूज़ किया है। अरे शिट, मेरे को पहले यूज़ नहीं करना चाहिए था भाई, मैंने गलती कर दी, मेरे को पहले यूज़ नहीं करना था इसको। भाई यार अब ये पकड़ाएगा ही नहीं भाई, प्लीज़ पकड़ा जाना भाई, भाई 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 प्लीज़ भाई, गलती हो गई, मैंने वो वाला यूज़ कर दिया। एक काम करते हैं, मेरे पास एक दूसरा आइडिया है, अपन लोग भाग जाते हैं इधर से। देखो मजाक से हट के मुझे पता था कि कुछ तो गड़बड़ होगी, हमेशा से कुछ ना कुछ गड़बड़ हो ही जाती है, बट मैंने ये नहीं सोचा था कि ऐसी गड़बड़ होगी कि मैं अपना मेन पोकेबॉल ही पहले यूज़ कर दूंगा। मेरे को पहले छोटे मोटे पोकेबॉल्स फेंकने चाहिए थे और उसके बाद मेरे को और पकड़ना चाहिए था, बट अब छोड़ो, अब जो कर दिया कर दिया। चलो फिर कुछ और अल्ट्रा स्फीयर बना लेते हैं। हम लोग मैक्सिमम चार अल्ट्रा स्फीयर बना सकते हैं। अभी मैं लेजेंडरी स्फीयर बना सकता हूँ आए, और वो भी पाँच। ये लेजेंडरी स्फीयर इस गेम की सबसे ज़्यादा पावरफुल पोकेबॉल है, ये अच्छी बात है। चलो चलो चलो, कोई दिक्कत नहीं है, मेरे को कोई दिक्कत नहीं है। हाँ मेरे हिसाब से तीन काफ़ी है ना, इनको छोड़ दो। चलो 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 चलो, जल्दी जल्दी जल्दी। अभी इसने रेड रेड सर्कल क्या बना दिया, ग्लिच विलिच हो गया क्या? इसकी एचपी फुल हो गई। अरे यार अच्छा छोड़ो, कोई बात नहीं, अपन लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं है, अपन लोग आराम से इसको मारेंगे, ठीक है। ओए ब्रो उठ जा, सुबह हो गई, गुड मॉर्निंग। थोड़ा पहले गन रीलोड करने दो, पता नहीं मैं गन रीलोड करके रखता क्यों नहीं हूँ, इसके अंदर जाऊँगा तो मरूंगा नहीं ना। हाँ चलो, अब मतलब ये ग्लिच है। अरे नहीं, मैंने गलत डायरेक्शन में डैश कर दिया। भाग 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 भाग। क्या इतना ज़्यादा पावरफुल है भाई? ये थोड़ा ज़्यादा पावरफुल नहीं हो गया? इसने लिटरली एक हिट में मेरे को मार दिया है। क्या होगा जब मैं 47 के एनबस को 24 वाले से भिड़ा दूं? लड़ तो भाई उससे। ओए वो बड़ा है, ये छोटा है। ओके ब्रो आ जाओ, अब थोड़ा सीरियस लड़ते हैं, ठीक है। इतना मूवमेंट क्यों दिखा रहा है भाई, तू चुपचाप पिटा जाना मेरे से, वैसे भी तो पिटना ही है। भाई ये जो गोली से बच रहा है, मेरे बड़ी गोली वेस्ट हो रही है इसको मारने में। मूवमेंट मत दिखा, मूवमेंट मत दिखा, मैं बता रहा हूँ, और तू पकड़ा गया ना, मैं तेरे से पोंछा लगवाऊंगा अपने बेस पे। बस थोड़ा सा आजा प्लीज़, पकड़ा जाइए। अगर ये बच गया ना, मैं बता रहा हूँ, मैं जान से मार दूंगा इसको। फाइनली हमने एनबस को पकड़ लिया, 47 लेवल के एनबस को पकड़ लिया। तो हमारे बेस पे हो चुके हैं लगभग एक दो तीन चार पाँच छः एनबस, और मेरे पास खुद का एक अपना एनबस है। भाई तो पावरफुल तो दिख रहा है देखने में।
ओके, यहाँ पे थोड़े से और लेजेंडरी स्फीयर है जो इन्होंने बना दिया है, थैंक यू वेरी मच। तो वापस से आते हैं अपने मेन प्लान पे, जो कि है इस ब्लेज मट को हराना, जो कि है 49 लेवल का। वैसे क्यों ना मैं बहुत सारे लेजेंडरी स्फीयर बना लूँ, वो ज़्यादा अच्छा रहेगा, है ना। ओके, मेरे पास एक अच्छा आइडिया है, अगर तुम लोग इस वीडियो पे 5 लाइक कर देते हो तो मैं अगली वीडियो में 100 लेजेंडरी स्फीयर बनाऊंगा, यानी कि 100 लेजेंडरी स्फीयर बना के हम लोग जाएंगे जेट ड्रैगन और वो जो फ्रस्टैलियन है उसको पकड़ने के लिए, ठीक है, पक्का पक्का। और मैं रात में इसलिए जा रहा हूँ क्योंकि वो pokemon अभी सो रहा होगा, तो हम लोग आराम से अच्छी सी पोजीशन लेके उसे मारना स्टार्ट कर सकते हैं, क्योंकि दिन में तो भाई वो जिंदा रहेगा, मतलब जगा हुआ रहेगा। अब मेरे को लगता है हमें दिन होने का वेट करना पड़ेगा, क्योंकि अब मेरे को इसका एंट्रेंस ही नहीं दिख रहा है, पता नहीं कहाँ पे है। अच्छा यही है क्या? वैसे ये देखने में तो बहुत सही लग रहा है। ओए अच्छा सुबह हो गई क्या है भाई, इतनी जल्दी सुबह हो गई, मैं डर गया, ये अचानक से खड़ा हुआ है। वैसे इसकी एचपी सिर्फ 3000 है, तो अपन लोग इसको मार सकते हैं ना, आराम से मार सकते हैं। आई डोंट थिंक हमें ज़्यादा प्रॉब्लम होने वाली है। चलो फिर देखते हैं कितना ज़्यादा डैमेज देगा। ओए मेरे पे क्यों आ रहा है तू, उससे लड़ना। हम लोग एक काम करते हैं, एनबस को उधर फेंको ताकि वो उधर डिस्ट्रैक्ट हो जाए। उधर घूम एनबस, तू उसको क्यों तोड़ रहा है, पीछे देखना भाई। ओके गन रिलोड, पहले रुको इसके अटैक से बच जाओ। अरे यार भाई नहीं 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 ये ले भाई, निकलना मत बाहर प्लीज, मत निकलना। लेजेंडरी स्पीड यूज किया है तेरे पे। चलो तो हमने फाइनली पकड़ लिया है ब्लेज मट, और ये रहा हमारा ब्लेज मट जो कि है 49 लेवल का, और इसकी माइनिंग स्किल लेवल 4 की है। नाइस, देखो कितना प्यारा दिख रहा है। बेकार में मेरे साथ लड़ रहा था तू, इधर आ।